विदर्भ में जागृत माता के रूप में विख्यात माता महाकाली की ऐतिहासिक यात्रा प्रबंधक सुनील महाकाले के हाथों देवी की महाआरती के पश्चात शुरू की गई। भाविकों की सुविधा के लिए मंदिर प्रबंधन और मनपा पुलिस प्रशासन की ओर से व्यापक व्यवस्था भी की गई है।
ऐतिहासिक माता महाकाली मंदिर में चैत्र माह में शुरू होने वाली इस ऐतिहासिक यात्रा के लिए देवी भक्तों का आगमन गुड़ी पाड़वा से आरंभ हो जाता था। यात्रा की चैत्र पूर्णिमा को मुख्य पूजा होगी। इस दौरान पूरा मंदिर परिसर पूरी तरह से सजाया जाएगा। ये यात्रा कुछ वर्षों पूर्व एक से लेकर डेढ़ माह तक चलती थी, पर अब सिमट कर आठ से दस दिन की रह गई है। यात्रा में नांदेड़, परभनी, सोलापुर, कोल्हापुर, मराठवाड़ा आदि स्थानों से हर वर्ष लगभग एक से डेढ़ लाख से अधिक श्रद्धालुओं का देवी महाकाली के दर्शनों के लिए यहाँ आगमन होता है। यात्रा में आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, लातूर, जालना, उस्मानाबाद, परभनी आदि स्थानों से भी श्रद्धालुओं का आगमन शुरू होने की संभावना है। यह यात्रा चैत्र शुक्ल षष्ठी से चैत्र पूर्णिमा तक जारी रहेगी। उल्लेखनीय है कि लगभग 300 से अधिक वर्ष पुराना देवी महाकाली मंदिर जागृत मंदिर के रूप में प्रसिद्ध है। गोंड राजाओं द्वारा बसाई गई इस नगरी में रानी हीराई ने 1672 से सोलह तक अपने कार्यकाल में पुराने महाकाली मंदिर का जीर्णोद्धार कर मंदिर को भव्य रूप प्रदान किया था। उसी समय से रानी हीराई द्वारा चैत्र पूर्णिमा से इस मंदिर में शुरू की गई देवी की यात्रा अब तक अबाधित रूप से चल रही है। हिंदवी साम्राज्य के संस्थापक छत्रपति शिवाजी महाराज ने भी इस मंदिर पहुंचकर दर्शन किए थे और मुगल शासकों पर अपन वर्चस्व स्थापित किया था। लगभग 1916 से नांदेड़ जिले के तलेगांव उमरी निवासी आदिशक्ति की उपासिका राजाबाई के सपने में देवी महाकाली ने दर्शन देकर उसे चंद्रपुर स्थित मंदिर में दर्शन देने और अपनी भक्ति का प्रसार करने को कहा था। तब से वह यात्रा में एक बड़ा जत्था लेकर यहाँ पहुंची और देवी महाकाली के दर्शन किए। तभी से उस परिवार और मराठवाड़ा के श्रद्धालु बड़ी संख्या में यहाँ आने लगे। आज भी राजा बाई के वंशज यहाँ परंपरा को निभाते आ रहे हैं। उसी तरह नांदेड़ निवासी यमुना बाई का भी प्रतिवर्ष पोहा अर्थात जत्था यहाँ पूरे गाजे बाजे और सवारी के साथ आता है। इस यात्रा के महत्व को देखते हुए 1955 में नगर प्रशासन ने विशाल स्वरूप प्रदान किया और तब से अब तक यहाँ बड़े पैमाने पर यात्रा का आयोजन होने लगा। चंद्रपुर के माता महाकाली मंदिर से INBCN NEWS के लिए सुनील ताड़े की स्पेशल रिपोर्ट।